लग्न वालों के लिए गोचर तो पहले समझते हैं, जब फर्स्ट हाउस में शुक्र आके बैठा है और डिग्री भी देखिए बहुत अच्छा है इस समय गोचर में, तो इस समय क्या होता है, ये लोग थोड़े रोमांटिक फील करते हैं, इनके लाइफ में किसी के आने के भी बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। साथ में आप देखेंगे कि चंद्रमा जो है नीच का होकर बैठे हैं, यानी मानसिक थोड़ा सा ये ओवर थिंकिंग के शिकार हो सकते हैं, अनस्टेबिलिटी दिखेगी इनके मन में। सेम ऐसा ही आपके बारहवें घर से भी इनका प्रभाव देखने को मिलेगा, बारहवें घर से कुछ बुरा प्रभाव भी देखने को मिल सकता है। ये सेपरेटिव टेंडेंसी के लिए भी होता है। इसके अलावा आप मंगल को देखेंगे तो मंगल प्रवेश किए हुए हैं सातवें नंबर की राशि में इस समय, और यहाँ से भाग्य भाव को देख रहे हैं। ये एक अच्छा इंडिकेशन होता है। ऐसे में आप भाग्य के लिए मेहनत करेंगे, भविष्य में अच्छी चीज़ें हों इसके लिए आप मेहनत करेंगे, जॉब के लिए, बिजनेस के लिए, सबके लिए सब मेहनत करेंगे, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। साथ में एक एक ख़राब चीज़ आया हुआ है, सूर्य जो है नीच के हो गए हैं और आप इसका नुकसान भी देखने को मिलेगा। साथ में आप देखेंगे तो शुक्र भी अगले दस दिन बाद ये भी नीच के हो जाएंगे, तो दोनों लोग नीच के हो जाएंगे, शुक्र और वीनस। इस केस में आपको बचना होगा किसी भी अपोजिट जेंडर से, क्योंकि उस दौरान आने वाले अपोजिट जेंडर आपकी लाइफ में खराबी यानी तहस नहस करके जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप देखेंगे सेल्फ कॉन्फिडेंस ये डाउन कर देगा सूर्य, जब समय इस समय तीसरे घर में है और इस समय यहाँ पे ये सूर्य खराब असर दे रहे हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन कर देंगे। लग्न का स्वामी ही नीच का हो गया है, इसलिए हेल्थ प्रॉब्लम होने से आपको भी परेशानी हो सकती है, तो इसलिए हेल्थ से भी बहुत बचाव करिए, अपने हेल्थ के लिए ध्यान रखें विशेष करके। देखेंगे तो मरकरी बहुत अच्छे कंडीशन में है, पिछले कुछ टाइम से मरकरी बहुत बढ़िया कंडीशन में है। तो यहाँ से क्या दिखा रहा है आपके घर में, यानी आपके सेव्ड मनी में इजाफा, पैसे में वृद्धि। दूसरा आपकी वाणी भाव बहुत अच्छा काम करेगा, ये एक बहुत अच्छी इंडिकेशन होती है एक महीने के लिए, बहुत अच्छा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक महीना, क्योंकि ये लगभग लगभग सूर्य के स्पीड से ही चलते हैं। सूर्य यहाँ पे अभी एक महीने रहेंगे, जीरो जीरो डिग्री है, यानी कि पूरा का पूरा भी एक महीना बचा हुआ है। और एक महीने तक आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस में कमी देखने को मिलेगी, एक डर बना रहेगा, हेल्थ में आपकी कमी देखने को मिलेगी। और शुक्र जब ख़राब होंगे तो इस बीच तो डेफिनेटली आप किसी भी और अपोजिट जेंडर के करीब आने से बचिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि अब राहु की डिग्री जीरो जीरो हो गई है, अब ये यहाँ से हटने वाले हैं। देखें यहाँ पे, अब यहाँ से ये हटेंगे तो क्या होगा, राहु एक से बारह में जाते हैं, उल्टा चलते हैं। तो जब बारह में जाएंगे तो अब राहु यहाँ पे आ जाएंगे, इसमें अभी टाइम है, ये October ख़त्म होते ही होते हो जाएंगे। राहु यहाँ आ जाएंगे और केतु यहाँ आ जाएंगे। तो वाणी भाव से आपको थोड़ा सा बचाव करके रखना है। केतु आ जाएंगे तो ये डेढ़ साल तक केतु यहाँ रहेंगे, राहु यहाँ रहेंगे, तो आपको वाणी भाव में थोड़ा समझदारी से काम लेना होगा। ऐसे ही राहु आ जाएंगे, बार आपके बारहवें घर पे दृष्टि डालेंगे।
और साथ में आपके मम्मी वाले घर और प्रॉपर्टी पर दृष्टि डालेंगे तो यहाँ खुशियों में भी थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, थोड़ी सेपरेटिव टेंडेंसी आपको देखने को मिलेगी, यानी थोड़ा सा कह सकते हो साधु जैसी फीलिंग दे सकते हैं। और यहाँ पे केतु होने से आपकी वाणी में भी थोड़ी सेपरेटिव टेंडेंसी दिखेगी, मतलब आप बातों से ही चीज़ों में अलगाव पैदा करोगे, ठीक है, यानी रिश्ते कमज़ोर होने के चांस रहते हैं। तो इन सब चीज़ों पे भी विशेष ध्यान दें अगले के डेढ़ अगले के डेढ़ साल तक के लिए। अब यहाँ पे जनवरी में ही शनि आ गए थे छः डिग्री, देखिए यहाँ पे हुआ पड़ा है इनका, देखिए ये ढाई साल यहाँ रुकते हैं, ढाई साल रहेंगे तो सातवें घर में परिश्रम दिखा देता है। सातवें घर में यानी हस्बैंड वाला घर होता है, मैरिड लाइफ होता है, इसको बड़ा सोच समझ के इस सब में चलाना रहता है, ठीक है। हालांकि इनका स्वग्रही है, लेकिन फिर भी आपको बहुत ध्यान देना रहेगा इस जगह को लेके, ठीक है। ओवरऑल ये एक अच्छा आ, कहेंगे कि सब कुछ बहुत अच्छा है, क्योंकि यहाँ से जब राहु हटेंगे तो ये भाग्य में आए हुए Jupiter हैं। भाग्य में जब Jupiter बैठते हैं तो ये कई सारे अच्छे कार्य कराते हैं, शुभ कार्य घर में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से Jupiter अभी शुभ कार्य कराएंगे, फिर अगला 2024 में यहाँ पे आ जाएंगे ये, ठीक है। 2024 में भी बहुत अच्छा आपका टाइम देखने को मिलेगा 2024 में, क्योंकि गुरु आपके अंदर आ गए रहेंगे यहाँ पे। इस इन चारों घरों में जब Jupiter होते हैं तो अच्छा और अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। कन्फर्म है 2024 में आपके घर में कुछ अच्छा चीज़ देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। ये समझ जाइए, यहाँ पे आपको एक बहुत अच्छा इंडिकेशन देखने को मिल रहा है। बस राहु जब यहाँ आएंगे तो अपना अपना इफेक्ट भी डालेंगे, जो कि हमने बताया। ओवरऑल ये था आपके गोचर, सिंह राशि के लिए गोचर अभी के लिए। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।